हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? आपके अपने परिवार पीएम टेक science में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक UP BOARD EXAM से संबंधित class-10th के objective question सॉल्व कराएंगे। इस objective question में आपके विद्युत चैप्टर के क्वेश्चन हैं, उसके बाद विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव हैं, ऊर्जा के स्रोत हैं और हमारा पर्यावरण और प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन। इसमें से आपके पांच चैप्टर के objective question सॉल्व कराएंगे जो एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन और मानव नेत्र तथा रंग बिरंगी संसार के जितने objective question होंगे उसको सॉल्व कराएंगे। और आपको जिस क्वेश्चन में डाउट हो आप कमेंट करके जरूर बताएं। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन दिया है कि विद्युत धारा का मात्रक होता है, विद्युत धारा का मात्रक होता है। अगर आपको क्वेश्चन पता है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, सभी क्वेश्चन पर आपको दो सेकंड का समय, दो या तीन सेकंड का लगभग समय मिल जाएगा। आप कमेंट करके जरूर बताइए कि ज्यादा समय देने पर वीडियो लंबा हो जाएगा। ठीक है, तो विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है? यहाँ पर विद्युत धारा का मात्रक होता है, विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है? तो विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है। विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है। आवेश के प्रवाह दर को क्या कहते हैं? धारा। आवेश के प्रवाह दर को धारा कहा जाता है। आई ये आपका हो जाता है विद्युत धारा, विद्युत धारा क्यू आवेश, और ये है आपका समय। तो यहां से आप मात्रक लिखना चाहें तो आवेश का मात्रक क्या हो जाएगा? कूलाम। आवेश का मात्रक कूलाम, और समय का मात्रक क्या हो जाएगा? सेकेंड। समय का मात्रक सेकेंड, और इसी को हम लोग एम्पियर भी कहा जाता है। क्या? एम्पियर। तो इसका मात्रक क्या होता है? कूलाम प्रति सेकेंड और एम्पियर भी होता है। यहाँ पर ए ऑप्शन दिया वाट। वाट किसका मात्रक होता है? शक्ति का। वाट किसका मात्रक होता है? शक्ति का। वोल्ट किसका मात्रक होता है? विभवांतर या वोल्टेज। विभवांतर, वोल्टेज, विद्युत वाहक बल का मात्रक क्या होता है? वोल्ट होता है। ओम किसका मात्रक होता है? प्रतिरोध। ओम मात्रक होता है प्रतिरोध का। इसको व्यक्त किया जाता है कैपिटल आर से, व्यक्त किया जाता है कैपिटल आर से। ठीक है, और इसका मात्रक होता है ओम। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो यहां पर इसके लिए कौन सा ऑप्शन सही होगा? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत प्रतिरोध, विद्युत प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? ओम। प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? ओम। ठीक है, प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है। अब प्रतिरोध के लिए कुछ फार्मूले बता देते हैं, जैसे प्रतिरोध, प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जुड़ा है, श्रेणी क्रम में जुड़ा होगा तो इसके लिए फार्मूला होता है आर टी बराबर R one plus R two plus R three. और समांतर क्रम में जुड़ा है, समांतर क्रम के लिए क्या होगा, वन अपान में R T equal to one upon में आर वन, वन अपान में are to और वन अपान में आर थ्री। ठीक है, प्रतिरोध श्रेणी क्रम में धारा का मान समान होता है, धारा का बंटवारा नहीं होता है, और विभव क्या होता है, असमान। विभव क्या होता है, असमान। और समांतर क्रम में क्या होता है कि धारा, धारा असमान होता है और विभव यानी वोल्टेज, जो विभव होगा, वोल्टेज ड्रॉप होगा, ये क्या होता है, समान होता है। समांतर संयोजन में, समांतर संयोजन में विभव का बंटवारा नहीं होता है, धारा का बंटवारा होता है, धारा असमान होगा। यहाँ पर ऑप्शन कौन सा होगा, सी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आवेश का एसआई मात्रक होता है, आवेश का एसआई मात्रक होता है, तो आवेश को किससे व्यक्त करते हैं, क्यू से, और क्यू बराबर फार्मूला होता है I T, Q बराबर क्या होता है, I T, और यहाँ से इसका मात्रक हम लोग कूलाम भी लिखते हैं। आवेश का मात्रक क्या होता है, कूलाम, और विद्युत धारा होता है एम्पियर, इसका क्या हो जाएगा, एम्पियर, और समय का मात्रक क्या हो जाएगा, सेकेंड। तो इस कूलाम को हम लोग एम्पियर सेकेंड भी कह सकते हैं। क्या कहते सकते हैं, एम्पियर इंटू सेकेंड भी मात्रक होता है, और Q equal to N E भी होता है। Q आवेश हो जाएगा, N ये इलेक्ट्रॉनों की संख्या को व्यक्त करता है, इलेक्ट्रॉन की संख्या को व्यक्त करता है, और E इलेक्ट्रॉन का आवेश कितना होता है, माइनस एक दशमलव छह गुणे दस का पावर माइनस उन्नीस कूलाम। तो इसके लिए ऑप्शन कौन होगा, आवेश का मात्रक कौन होगा, कूलाम। ये जूल किसका मात्रक होता है, कार्य का मात्रक, ठीक है, जूल होता है। यहाँ पर ओम ये जानते हैं प्रतिरोध का होगा, वोल्ट विभव का होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है? विभवांतर का एसआई मात्रक वोल्ट होता है। विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है, वोल्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन विद्युत का सुचालक है? विद्युत का सुचालक है, सुचालक जिसमें विद्युत धारा का प्रवाह होता है, और विद्युत धारा का प्रवाह होने के लिए इलेक्ट्रॉनों की संख्या का होना आवश्यक है। जिसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या अधिकतम होगी फ्री इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम होंगे उसमें विद्युत धारा का प्रवाह होगा। तो यहाँ पर ग्रेफाइट जो होता है वह विद्युत के सुचालक होते हैं और इसके क्या बनाए जाते हैं, तो आपके मोटर जो होते हैं डीसी मोटर, उनमें कार्बन ब्रश, सॉरी कार्बन जो ब्रश होते हैं, ब्रश उपयोग किए जाते हैं, वो आपके कार्बन और ग्रेफाइट दोनों के बने होते हैं। तो यहाँ पर ग्रेफाइट क्या होता है, सुचालक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत बल्ब का तंतु किस धातु का बना होता है? विद्युत बल्ब का तंतु किस धातु का बना होता है? विद्युत बल्ब का तंतु किस धातु का बना होता है? तो यहाँ पर ये तंतु किस धातु का बना होता है? तो टंगस्टन का, टंगस्टन, टंगस्टन का ये बना होता है। किसका बना होता है? टंगस्टन का, ठीक है, टंगस्टन का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओम का नियम। ओम का नियम होता है कि किसी विद्युत परिपथ में प्रवाहित होने वाली धारा लगाए गए सप्लाई वोल्टेज के समानुपाती होता है, यानी V प्रोपोर्शनल क्या होता है? I, V proportional I, V proportional I. तो यहाँ पर V और यहाँ पर क्या करते हैं कि इसको कांस्टेंट मान लेते हैं, तो यहाँ पर R कांस्टेंट हो जाता है I, और यहाँ पर R क्या होता है? कांस्टेंट। R क्या होता है? कांस्टेंट एक नियतांक होता है जिसको हम रेजिस्टेंस के नाम से यानी प्रतिरोध के नाम से जानते हैं। तो V इक्वल टू क्या हो जाता है? I equal to R, I equal to R, या इसी को हम R equal to V upon में I लिख सकते हैं। तो यहाँ से V इक्वल टू क्या हो जाएगा? I R, option number पहला करेक्ट होगा। यहाँ पर I ही नहीं है, यहाँ पर R नहीं है और यहाँ पर गुणा होता है, प्लस नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही होगा? करेक्ट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वोल्ट मीटर को, वोल्ट मीटर को विद्युत परिपथ में किस कैसे जोड़ा जाता है? तो यहाँ पर वोल्ट मीटर जो होता है, वोल्ट मीटर को जोड़ा जाता है समांतर क्रम में, ठीक है, इसको याद रखिएगा, वोल्ट मीटर को समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। जितने भी क्वेश्चन और ऑप्शन है इससे रिलेटेड जो भी पॉइंट बताया जा रहा है आप इसको नोट कर लीजिए। समांतर क्रम में क्या जोड़ा जाता है? वोल्ट मीटर। समांतर क्रम में वोल्ट मीटर जोड़ा जाता है और श्रेणी क्रम में आपका जोड़ा जाता है एमीटर। एमीटर क्या करता है? करंट, धारा मापने के लिए होता है, तो एमीटर श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है और वोल्ट मीटर किसमें जोड़े जाते हैं? समांतर क्रम में जोड़े जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत धारा, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति है। तो विद्युत धारा कौन उत्पन्न करता है? जनरेटर। जनित्र यानी वही जनरेटर। यह क्या करता है कि यांत्रिक ऊर्जा को, यांत्रिक यांत्रिक ऊर्जा को, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। दूसरा इससे पॉइंट सुनिए, मोटर क्या होता है कि मोटर विद्युत ऊर्जा को, मोटर क्या करता है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तन करता है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तन करता है। Electrical energy convert to the mechanical energy. Ammeter यहाँ पर और गैल्वेनोमीटर। देखिए जनरेटर और मोटर से संबंधित और क्वेश्चन देख लेते हैं। जनरेटर क्या होता है कि जनरेटर में, जनरेटर में आपके फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल का उपयोग किया जाता है, राइट हैंड रूल का उपयोग किया जाता है। क्या ज्ञात करने के लिए? प्रेरित विद्युत धारा की दिशा ज्ञात करने के लिए। मोटर में कौन सा नियम लगता है? तो आपका left hand, left hand rule लगता है, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम लगता है, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम लगता है। और इससे क्या ज्ञात, ज्ञात करते हैं? चालक पर लगने वाले बल की दिशा। क्या ज्ञात किया जाता है? चालक पर, चालक पर लगने वाले बल की दिशा ज्ञात की जाती है। तो इसके लिए कौन सा ऑप्शन होगा? विद्युत धारा उत्पन्न कौन करता है? जनरेटर। ये आपके इससे संबंधित आपको पॉइंट बता दिए हैं, ये सारे objective question ही हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत परिपथ में दो बिंदुओं के बीच विभवांतर मापने के लिए क्या प्रयुक्त होता है? विभवांतर मापने के लिए वोल्टमीटर प्रयोग किया जाता है। विभवांतर मापने के लिए वोल्टमीटर प्रयोग किया जाता है। किसमें जोड़ा जाता है ये? समांतर क्रम में। किसमें जोड़ा जाता है? समांतर क्रम में, परिपथ के समांतर क्रम में संयोजित किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, डायनामो का सिद्धांत आधारित है। डायनामो का सिद्धांत किस पर आधारित है? तो डायनामो का सिद्धांत जो है आपका विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। डायनामो जनरेटर किस पे सिद्धांत पर कार्य करता है? विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे कार्य करता है। Electromagnetic, electromagnetic induction, electromagnetic induction के सिद्धांत पर कार्य करता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक है। चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक क्या है? तो चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक होता है टेस्ला। चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक क्या होता है? टेस्ला। वेबर किसका मात्रक होता है? तो फ्लक्स का। फ्लक्स का क्या मात्रक होता है? वेबर, और इसे व्यक्त करते हैं फाई से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, चुंबकीय बल क्षेत्र का एसआई मात्रक क्या है? चुंबकीय बल क्षेत्र का एसआई मात्रक क्या है? तो चुंबकीय बल क्षेत्र का एसआई मात्रक बल बराबर देखिए एफ बराबर होता है I B L sine theta, ठीक है। अब यहाँ पर चुंबकीय बल क्षेत्र जब निकालेंगे बी का मान, तो एफ अपान में I L को यहाँ पर पक्षांतर करेंगे, साइन थीटा को छोड़ दीजिए, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बल का मात्रक क्या होता है न्यूटन, बल का मात्रक क्या होता है न्यूटन, और आई का मात्रक, विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है एम्पियर, एम्पियर, और लंबाई का मात्रक क्या होता है मीटर। तो क्या हो जाएगा न्यूटन प्रति, न्यूटन बटे में प्रति एम्पियर मीटर, तो क्या हो जाएगा न्यूटन प्रति एम्पियर मीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत मोटर की क्रिया, मोटर की क्रिया आधारित है, विद्युत मोटर की क्रिया किस पर आधारित है? तो विद्युत धारा तथा चुंबकीय प्रभाव पर, क्योंकि जब विद्युत मोटर को विद्युत धारा दिया जाता है, मतलब सप्लाई दिया जाता है, तो उसके फील्ड से वो मैग्नेट उत्पन्न होता है और मैग्नेट के कारण मोटर के चालक पर, यानी वही चालक पर एक बल कार्य करता है, जिसके कारण मोटर रोटेट करने लगता है, घूमने लगता है। नेक्स्ट, जल विद्युत संयंत्र किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा के रूप, विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है? तो स्थितिज ऊर्जा। किस ऊर्जा को? स्थितिज ऊर्जा को। क्यों? देखिए, जल विद्युत संयंत्र जो है आपका हाइड्रो पावर प्लांट, जो डैम को बनाकर पानी इकट्ठा करके और पेन स्टॉक के माध्यम से पानी भेजा जाता है और टरबाइन से टकरा करके घूमता है और टरबाइन से जनरेटर जुड़ा होता है, तो टरबाइन के घूमने से जनरेटर घूमता है और बिजली बना करके देता है, ठीक है। तो यहाँ पर बस आपको याद रखना है स्थितिज ऊर्जा। तापीय ऊर्जा क्या है? थर्मल पावर प्लांट, जो कोयला, कोयला और पानी के द्वारा बनाया जाता है। नाभिकीय ऊर्जा न्यूक्लियर पावर प्लांट से संबंधित है। सौर ऊर्जा सोलर सेल से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चुंबकीय क्षेत्र एक ऐसी राशि है जिसमें होते हैं, तो चुंबकीय क्षेत्र एक सदिश राशि है। कैसी राशि है? चुंबकीय क्षेत्र एक सदिश राशि है। सदिश राशि में परिमाण, सदिश राशि में परिमाण व दिशा दोनों की आवश्यकता होती है, और अदिश राशि में राशि दो प्रकार की होती है, और अदिश राशि में क्या होता है, केवल परिमाण की आवश्यकता होती है, दिशा की नहीं। क्या होता है? दिशा की आवश्यकता नहीं होती है, केवल परिमाण की आवश्यकता होती है। तो इसमें क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, परिमाण भी होगा और दिशा भी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने की थी? विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने की थी? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन किसने खोज की थी? तो फैराडे ने। इसी के आधार पर आपका मोटर या जनरेटर चलता है, वो फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर विद्युत चुंबकीय प्रेरण यानी मैग्नेटिक इंडक्शन की खोज की थी फैराडे ने, ठीक है। और ये आप फ्लेमिंग के नियम जानते हैं, फ्लेमिंग के नियम होते हैं लेफ्ट और क्या होते हैं राइट हैंड रूल।
इसके लिए तो डिटेल आपको बता चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत बल्ब में कौन सी गैस भरी रहती है? बताइए, विद्युत बल्ब में कौन सी गैस भरी रहती है? तो यहाँ पर निष्क्रिय गैस भरी जाती है। विद्युत बल्ब में निष्क्रिय गैस भरी जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक किलोवाट घंटा किसके बराबर होता है? किसके बराबर होता है? कमेंट करके बताइए कि एक किलोवाट घंटा किसके बराबर होता है। एक किलोवाट घंटा किसके बराबर होता है? ये मिस्टेक हो गया है, यहाँ पर टेन टू द पावर टेन है, यहाँ पर टेन का पावर सिक्स है, ये टेन टू द पावर क्या है, सिक्स है। बताइए कौन सा होगा इसमें ऑप्शन होगा। देखिए यहाँ पर ये कह रहा है कि एक किलोवाट घंटा, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, एक किलो मतलब दस का पावर किलोवाट मतलब दस का पावर थ्री घंटा यानी छत्तीस सौ। ठीक है, किलोवाट घंटा, वाट घंटा, घंटा को चेंज करेंगे, किलोवाट को चेंज किए हैं, घंटा का भी, घंटा को भी चेंज करेंगे, छत्तीस सौ आएगा। ठीक है, क्योंकि घंटा को चेंज करेंगे तो साठ मिनट और साठ सेकेंड, तो छत्तीस सौ हो जाएगा। गुणा करेंगे, देखिए छत्तीस, दस का पावर तीन और दो जीरो कितना हो जाएगा, दस का पावर फाइव। यहाँ पर देखिए तीन दशमलव छह गुणे दस का पावर सिक्स लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि जब यहाँ पर गुणा करेंगे तो एक दशमलव हट जाएगा तो यहाँ पर पांच ही आ जाएगा। ठीक है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन दिया तो उस संबंध में बनाने के लिए हम इतना लिखते हैं और इतना होता है, यानी तीन दशमलव छह गुणे दस का पावर कितना हो जाएगा, छह जूल। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ऊष्मीय के सिद्धांत पर। क्यों? क्योंकि देखिए जो फ्यूज होता है जब उससे अधिकतम धारा प्रवाहित होने लगती है या शॉर्ट सर्किट होने लगता है तो फ्यूज का जो वायर होता है वो गर्म होने लगता है और गर्म होने के पश्चात वो मेल्ट कर जाता है, पिघल जाता है। तो किसके कारण? ऊष्मीय के कारण, ऊष्मा के कारण ये घटना होती है। तो ये ऊष्मीय के सिद्धांत पर कार्य करती है। नेक्स्ट, जीवाश्म ईंधन का उदाहरण है। जीवाश्म ईंधन का उदाहरण है आपका कोयला भी होगा, लकड़ी भी होगा, गोबर गैस भी होगा, मतलब ये सभी क्या होगा, जीवाश्म ईंधन का उदाहरण सभी होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नवीनकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। कमेंट करके बताइए, नवीनकरणीय ऊर्जा का स्रोत है कौन, इसमें नवीनकरणीय ऊर्जा होगा? नवीनकरणीय ऊर्जा का स्रोत है, नवीनकरणीय ऊर्जा का स्रोत है, बताइए क्या होगा इसमें। नवीनकरणीय ऊर्जा का स्रोत है, बताइए। नवीनकरणीय ऊर्जा का स्रोत आपका सौर ऊर्जा होता है। क्या होता है? सौर ऊर्जा। नवीनकरणीय ऊर्जा का स्रोत होता है आपका सौर ऊर्जा। ठीक है, सौर ऊर्जा होगा, पवन ऊर्जा होगा, तापीय ऊर्जा होगा। ठीक है, तो ये सब नवीनकरणीय ऊर्जा के स्रोत हैं, आप इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट, सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है क्या? सौर ऊर्जा यानी सोलर जो है वो सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में क्या परिवर्तित करता है? सौर उष्मक, सोल, सोलर सेल, सौर सेल, सौर कुकर, अब विद्युत मोटर क्या करता है? तो यहाँ पर सौर सेल, जो सोलर सेल होता है, सोलर सेल यानी सोलर प्लेट के नाम से जानते हैं, वहां क्या होता है कि यह सूर्य से जो किरणें आपतित होती हैं, ये प्रकाश मतलब ये सौर ऊर्जा को ये क्या करता है, विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? सौर सेल। नेक्स्ट क्वेश्चन, बायोगैस का मुख्य घटक है। बायोगैस का मुख्य घटक कौन सा होगा? मीथेन गैस। कौन सा होगा? बायोगैस का मुख्य घटक मीथेन होता है। बायोगैस का मुख्य घटक मीथेन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन ऊर्जा खनिज है? निम्न में से कौन ऊर्जा खनिज है? तो यहां पर क्या होगा? कोयला। कोयला जो है यह ऊर्जा खनिज होता है, कोयला। ठीक है, ये सब आपके लास्ट चैप्टर जो है उसको ये जितना भी क्वेश्चन है सब आपको याद कर जाना है, उससे जो भी संबंधित होगा। और आपको जितने भी क्वेश्चन आप अभी आपको तो न्यूमेरिकल भी बताना है, लेकिन इस सिंपल से ऑब्जेक्टिव में जो भी डाउट होगा आप कमेंट जरूर करें। यहाँ पर दिया कि पवन में किस प्रकार की ऊर्जा होती है। पवन में किस प्रकार की ऊर्जा होती है? पवन यानी हवा में किस प्रकार की ऊर्जा होती है? तो गतिज ऊर्जा। कौन सी ऊर्जा होती है? गतिज ऊर्जा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है। सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है तो सूर्य की ऊर्जा नाभिकीय संलयन द्वारा होती है। सूर्य की ऊर्जा जो उत्पन्न होती है वो नाभिकीय संलयन के द्वारा होती है। ठीक है, नेक्स्ट, वह स्थान जहां अधिक संख्या में पवन चक्की आ पवन चक्की लगी होती है उसे कहते हैं। पवन चक्की, यहां पर मिस्टेक है। वह स्थान जहां पर अधिक संख्या में पवन चक्कियां लगी होती हैं उसे क्या कहते हैं? पवन फार्म। क्या कहा जाता है? पवन फार्म। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोबर गैस एक प्रकार की है। गोबर गैस एक प्रकार की क्या है? बायोगैस। ठीक है, यह क्या है? बायोगैस। इसके बारे में आप लोग जानते ही होंगे, गोबर गैस क्या होता है? बायोगैस होता है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस है। ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस है कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड। और ये रिपीट क्वेश्चन है, दोनों सेम क्वेश्चन है। ठीक है, दोनों सेम क्वेश्चन है, बाय मिस्टेक ये रिपीट हो गया है। ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस क्या है ये? Carbon dioxide. नेक्स्ट, ओजोन गैस पाई जाती है, ओजोन गैस पाई जाती है, तो ओजोन गैस पाई जाती है, बताइए ओजोन गैस पाई जाती है, कमेंट करके बताइए। ओजोन गैस पाई जाती है, कमेंट कीजिए और बताइए ओजोन गैस पाई जाती है। क्षोभ मंडल में, क्षोभ मंडल में, समताप मंडल में, मध्य मंडल में, आयन मंडल में कहाँ पाई जाती है? समताप मंडल में। कहाँ पाई जाती हैं? समताप मंडल में। ठीक है, नेक्स्ट, वायुमंडल की सबसे निचली परत है। वायुमंडल की सबसे निचली परत क्या है? जलवाष्प। वायुमंडल की सबसे निचली परत क्या है? जलवाष्प। ठीक है, नेक्स्ट, गैस को जीवनदायी गैस कहा जाता है। कौन सी गैस है जिसको जीवनदायी, सब जानते हैं क्या होता है? ऑक्सीजन। इसके बिना जीवित रहना क्या है? मुश्किल है। तो कौन सी गैस होती है जीवनदायी गैस? जीवनदायी कौन सी होती है? ऑक्सीजन। ठीक है, नेक्स्ट, इनमें से किस नदी पर टिटहरी बांध बना है? किस नदी पर टिटहरी नहीं टिहरी बांध बना है, किस नदी पर बना है? कमेंट करके बताइए किस नदी, कहां पर बना है ये? तो ये बना है आपका गंगा। कहां बना है ये? गंगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, बिश्नोई लोग किस वृक्ष के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध हैं? बिश्नोई लोग किस वृक्ष के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध हैं? खेजड़ी। किस वृक्ष के लिए? खेजड़ी वृक्ष होता है, उसके लिए ये बिश्नोई लोग क्या होते हैं? प्रसिद्ध हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राकृतिक गैस में मुख्यतः गैस मुख्यतः रहता है, क्या होता है? प्राकृतिक गैस, नेचुरल गैस में क्या होता है? ब्यूटेन। जो नेचुरल गैसेस होती हैं उसमें क्या रहता है? ब्यूटेन। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय वन राष्ट्रीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय वन अनुसंधान कहाँ स्थित है? देहरादून। कहाँ स्थित है? देहरादून। नेक्स्ट क्वेश्चन, कॉलीफॉर्म जीवाणु, कॉलीफॉर्म जो जीवाणु होते हैं वो पाया जाता है कहाँ? मानव के यकृत में, मानव के आमाशय में, मानव के आंत में, मानव के वृक्क में। किसमें पाए जाते हैं? तो मानव के आंत में पाए जाते हैं। ठीक है, तो ये आपका इस objective question के लास्ट जो क्वेश्चन था ये। अब आपको जो भी डाउट हो आप कमेंट जरूर कीजिए, वीडियो कैसा लगा ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए। ठीक है, मिलते हैं हम अगले वीडियो में।